हलो फ्रेंड्स वेल्कम बैक इन मैं चैनल वेदानों लेखा आज मैं बनाने जा रहे हूं बैसन की बर्फी यह बहुत सौधित रोटी है तो फिर चलिए हम चलते हैं अपने किचिन में यह देखिए यहां पर मैंने गेस में कढ़ाई ले लिए इस कढ़ाई पे में चार से पांच स्पून घी डालूंगी यह देखिए मैंने घी डाल लिया है अब मैं इसे अच्छे से मेल्ट करूंगी यह मैंने मेल्ट कर लिया अब मैं इसमें एड़ करूंगी हमारे 250 ग्राम चने डाल का बेसन यह बेसन मैंने एड़ कर लिया है अब मै से अच्छे से mix करूंगे मैंने आधा भी लिया है और थोड़ा बहुत मैंने भी बचाकर रखा है एक साथ हम अगर डालते हैं तो इसमें गठली आने के डर होते हैं तो इसलिए मैंने थोड़ा थोड़ा करके डालूंगी मैं friends यहां पर यह देखिए अब थोड़ा मैंने अभी डाला है add कर दिया अब मैं इस अच्छे से फिर mix करूँगी ऐसे करके आपको बहुत अच्छे से mix करना है इसमें हमारे हाँ गठले नहीं आने जाएं यह देखिए जैसे मैं mix कर रही हूँ वैसे ही आपको भी मिक्स करना है यह देखिए ऐसे यह देखिए फ्रेंड्स यह हो गए हमारे पहुत अच्छे से मिक्स हो गए है इसी तर आपको लगतार चलाते रहना है अग्स करते रहना है चेंट को लो रखना है अब यहां पर मैंने दोसरी कढ़ाई ली है है इसमस्ट मैंने इसकी और यह हाफ कटोरी मैंने और ले लिया है और इसी में मैंने डेड़ कटोरी पानी मिला दिया है अब इसकी यह डेड़ कटोरी मेरा पानी हो गया अब इससे मिक्स करेंगे और हम इसे हमारी चासनी तेयार करेंगे यह देखें फ्रेंट्स एक साइट मैंने अपना बेशन वाला कड़ाई रखा है उसे भी मैं धीमी आच में उसे भी मैं पका रही हूं बेसन को भी और एक साइट मैंने अपनी चासनी तैयार कर रही हूं तो ऐसे ही करिए गाँ ताकि आपका जल्दी से ये बरफी तैयार हो जाएगी और भी के ती मेरी चासनी में अब बबल्साने स्टार्ट अ गये हैं यह अवाल आ रहा है अब इसमें कि ये कि गैजना सुंदर सा अबाल में लगा एं मेरीrendों में इक अगुर करोंगे अब मैं इसमें ऐसना राएऩी और यह फोटी खड़ी ाबंका यहाँ पर गेस की फैम को मैं लो कर दूंगी के यहाँ देखिये मेरी चासनी बन चुकी है यह दो तार वाली चासनी लेनी है यह जो हमारा बेसन के तरडी हो गया उसमें एड़ कर दूँगी यह देखें और जल्दी जल्दी से अपने कर्षी चलाना मिंस बेसं को मिक्स करना है अच्छे से ताकि इसमें ले ना पड़े यह देखें ऐसे करके आपको बेसन मिक्स करनी है अब मैं एड़ कर दूँगी वन टी स्पून घी जिससे कि हमारी यह अच्छे से मिक्स हो जाए और कढ़ाई पर ना लगे यह देखिए अगैज्टस अब मैं एक थालिं लोगी उसमें मैं घी लगा दिया है अब मैं अपने बैटर को इसमें निकाल लोंगी और अब मैं इसे चमस से अच्छे से sat करूंगे ये देखिये एसे आपको set करना है कि couples ले लिजे उसमें अच्छे से sat कर दिये ये देखी अब इसके बार मिन is inside cut लगादूंगे friends मैंने cut lagा दियह है पुरे आप बरफी जैसे आप अब इसमें पूरे में कट लगा दीजिए यह देखिए अब इसमें ड्राइफ रोड़ कर दूंगे यह मैंने ड्राइफ रोड़ कर दिया है फ्रेंट और इसे मैं अब सैट होने के लिए छोड़ दूंगी तो देखिए यह मेरी वर्फी रेडी है इसे आप भी ट्राइ करिए